नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल स्टार्टिंग फ्रॉम Scratch पे। आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो बिहार सिविल कोर्ट के ऊपर ये मेरा पहला लेक्चर है और चूँकि पहला है इसीलिए मैंने प्रीवियस ईयर से स्टार्ट किया है। तो आप लोग अगर क्लर्क या कोर्ट रीडर सह गवाही लेखक या स्टेनोग्राफर या तो फिर पियोन का भी तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। और ये प्रीवियस ईयर का वीडियो है, मतलब जो एग्ज़ाम पहले हो चुका है। तो एक एग्ज़ाम हुआ था 17 जुलाई 2016 को और एक हुआ था 21 अगस्त 2016 को। तो इन दोनों का ही एक्सप्लेनेशन है इस वीडियो में। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिए। इसमें तीन चार सब्जेक्ट आते हैं, जैसे कि एक है जनरल अवेयरनेस, एक है इंग्लिश लैंग्वेज, हिंदी लैंग्वेज और एक अरिथमेटिक। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करने वाला हूँ जनरल अवेयरनेस। तो जनरल अवेयरनेस हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं इस लेक्चर में। तो आइए अब बात करते हैं अपने पहले प्रश्न के बारे में। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ स्थित है, तो आपको बताना है कहाँ स्थित है, इंदौर, भोपाल, ग्वालियर या जबलपुर। तो जो मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ है वो स्थित है जबलपुर में। हालांकि मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, लेकिन फिर भी हाई कोर्ट का जो मेन पीठ है वो स्थित है जबलपुर में। और दो इसके खंड पीठ भी हैं, वो है, एक है ग्वालियर में और दूसरा है इंदौर में। ठीक वैसे ही जैसे कि अगर हम लोग यूपी हाई कोर्ट के बारे में बात करेंगे तो यूपी हाई कोर्ट का जो मेन पीठ है वो स्थित है प्रयागराज में, जिसको पहले इलाहाबाद भी कहते थे, और इसका जो खंड पीठ है वो स्थित है लखनऊ में। अब अगर देखें इंडिया में भी टोटल 25 हाई कोर्ट्स हैं, 25 हाई कोर्ट्स हैं इंडिया में भी टोटल। अगर सबसे लेटेस्ट हाई कोर्ट की बात करें तो वो बनी थी 2019 में, 1 जनवरी 2019 में। कौन कौन सी है? एक है आंध्र प्रदेश का हाई कोर्ट और दूसरा है तेलंगाना हाई कोर्ट। ये दोनों लेटेस्ट है जो कि 2019 में बनी थी। अगर ओल्डेस्ट की बात करें कि सबसे पुराना हाई कोर्ट कौन है इंडिया का, तो वो है Calcutta high court. Calcutta high court ये कब की है? ये है 2 जुलाई अठारह सौ बासठ में ही ये हाई कोर्ट बनी थी। तो अब बात करते हैं अपने दूसरे प्रश्न के बारे में। निम्नलिखित में से किस देश का संविधान अलिखित है? मतलब कौन से देश का संविधान है जो लिखा हुआ नहीं है, वो संविधान से चल रहा है लेकिन वो लिखा हुआ नहीं है। इंडिया, पाकिस्तान, यूएसए या यूके। तो इंडिया का संविधान तो हम लोग जानते हैं कि लिखा हुआ है। पाकिस्तान भले ही संविधान से चलती ना हो लेकिन इसका भी संविधान लिखा हुआ है। यूएसए का भी संविधान लिखा हुआ है, लेकिन यूके जो है, यूनाइटेड किंगडम, इसका संविधान लिखा हुआ नहीं है, हालांकि चलती संविधान से ही है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि पहला फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब संविधान सबसे पहला लिखा हुआ कौन किसका है, तो वो है यूएसए का। सबसे पहले इसी का संविधान लिखा गया था। अगर आपसे पूछा जाए ओल्डेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन, सबसे पुराना संविधान किसका है, तो ये भी यूएसए का ही है। अगर आपसे पूछा जाए कि स्मॉलेस्ट मतलब सबसे छोटा किसका है, तो ये, ये भी यूएसए का ही है। मतलब आप अंदाज़ा लगाइए इतना छोटा संविधान है कि सिर्फ इसमें सात आर्टिकल्स हैं, सेवन आर्टिकल्स हैं। फिर अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा संविधान किसका है, लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन, तो वो है इंडिया का। जैसे कि इंडिया के बारे में बोला जाता है कि ये लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, सबसे बड़ा लोकतंत्र है, क्योंकि लगभग 140 करोड़ की आबादी है, तो लार्जेस्ट डेमोक्रेसी इंडिया है। और अगर ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी पूछे, ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी, तो ये है यूएसए। चलिए अब बात करते हैं अपने तीसरे प्रश्न के बारे में। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? इन्हें कहा जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ये जो सरदार है ये उपाधि इन्हों, इनको किन्होंने दिया था? Mahatma Gandhi ji, Vinoba Bhave ji, women of Bardoli मतलब बारडोली की औरतों ने, या पेजेंट्स ऑफ गुजरात मतलब गुजरात के किसानों ने। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, महात्मा गांधी जी ने इनको सरदार की उपाधि दी थी। हुआ ये था कि 1928 में एक सत्याग्रह हुआ था, बारडोली सत्याग्रह। बारडोली गुजरात के सूरत में एक जगह है बारडोली सत्याग्रह। तो वहाँ के लोगों ने सत्याग्रह आयोजित किया था क्योंकि वहाँ के लोगों पे उस समय अंग्रेजी हुकूमत चल रही थी, तो बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया गया था। अब क्या है कि अकाल पड़ा था, फसल अच्छे हुए नहीं थे और टैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया था। तो यहाँ पे जो ये जो बारडोली सत्याग्रह हुआ था उसको लीड किए थे वल्लभ भाई पटेल, और बहुत अच्छे से लीड किए थे कि जो टैक्स लगाया गया था अंग्रेजों के द्वारा वो था 22%, और इनके ये जो सत्याग्रह करने के बाद टैक्स घटा कर कर दिया गया था सिर्फ 6.03%। तो बहुत अच्छे से लीड किए थे, इसीलिए महात्मा गांधी जी ने इनके नाम के साथ सरदार की उपाधि जोड़ दी। चौथा प्रश्न, उन्नीस सौ चौरासी की भोपाल गैस त्रासदी संबंधित है, किससे संबंधित है? मतलब कि कौन सा गैस वहां पे लीक हुआ था जिससे हजारों लोग मरे थे? Aluminium phosphide, methyl bromide, methyl isocyanate या कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये जो गैस है वो है मिथाइल आइसोसाइनेट, यही गैस उस दिन लीक हुआ था। और ये कब हुआ था? ये हुआ था 2 और 3 दिसंबर 1984 को ये हुआ था। और इसमें अगर ऑफिशियल आंकड़े के अनुसार देखा जाए तो उस समय बाईस सौ उनसठ लोग मरे थे। हालांकि रियल में आंकड़े में लगभग 20,000 से ज़्यादा लोग आज तक इस त्रासदी से मर चुके हैं। तो आइए अब बात करते हैं अपने पांचवें प्रश्न के बारे में। शुष्क बर्फ और कुछ नहीं है बल्कि क्या है? Washing soda, carbon monoxide, gaseous carbon dioxide या सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। तो बेसिकली ये जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है यही है शुष्क बर्फ, और इसका इस्तेमाल किया जाता है, अक्सर किया जाता है जैसे कि खाना को ठंडा रखने में।
और फिर दवाइयों को ठंडा रखने में, वैक्सीन कूलिंग में इसका यूज़ किया जाता है। फिर फूड को प्रिजर्व करने में, मतलब खाना को अच्छे अच्छा रखने में, ख़राब ना हो। और फिर अक्सर हम देखते हैं इवेंट्स में जो स्पेशल इफेक्ट्स होता है, स्पेशल इफेक्ट, स्पेशल इफेक्ट में क्या होता है, जिसमें कि हम लोग देखते हैं कि बहुत धुआं सा उठने लग जाता है, फॉग क्रिएट किया जाता है, उसमें इसी का इस्तेमाल किया जाता है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड का ही इस्तेमाल किया जाता है। छठा, the first Indian satellite Aryabhata was launched in. तो जो पहला भारतीय उपग्रह था आर्यभट्ट, इसको प्रक्षेपित किया गया था, कब किया गया था? 1972, 1975, 1977 या उन्नीस तो ये किया गया था ऑप्शन बी 1975 में। अगर इसका एग्जैक्ट डेट देखेंगे तो वो था 19 अप्रैल 1975 को ये प्रक्षेपित किया गया था। और ये बेसिकली रूस की सहायता से प्रक्षेपित किया गया था। और जो लॉन्च व्हीकल था जिससे इसको मतलब प्रक्षेपित किया गया था वो था कॉस्मोस थ्री एम। सातवां प्रश्न, औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी? औरंगजेब जो कि एक मुगल शासक था और इसका जो कार्यकाल था वो था सोलह से लेकर 1707 ईस्वी ईस्वी में तक, जब तक ये मर नहीं गया। तो इसकी जो मृत्यु है वो कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी अहमदनगर में। और इसका जो मकबरा है, मकबरा है वो स्थित है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र में जो जगह है वो है औरंगाबाद, औरंगाबाद यहीं इसका मकबरा स्थित है। इसको जो एक टाइटल मिला था औरंगजेब को वो था जिंदा पीर, जिंदा पीर मतलब लिविंग सेंट, लिविंग सेंट। आठवां प्रश्न, महात्मा गांधी ने अपनी दांडी यात्रा की शुरुआत की थी तो कहाँ से की थी? दांडी से, पोरबंदर से, अहमदाबाद से या साबरमती आश्रम से? तो उन्होंने अपनी यात्रा की जो शुरुआत थी वो की थी साबरमती आश्रम से, और यहाँ से लेकर जाना था दांडी तक जो कि गुजरात में ही है। तो ये जो टोटल डिस्टेंस था वो था तीन सौ पचासी किलोमीटर का। माइल्स में अगर बात करें तो 239 माइल्स की दूरी थी। तो ये यात्रा की शुरुआत हुई थी 12 मार्च 1930 को और ये चला था 12 मार्च से लेकर 6 अप्रैल 1930 तक ये यात्रा चली थी। अगर आपसे पूछा जाए कि बिहार में कब शुरू हुआ था ये यात्रा, तो बिहार में ये शुरू हुआ था 15 अप्रैल 1930 में। आइए अब बात करते हैं नौवें प्रश्न के बारे में। भारत के जो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे, सीईसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो पहले थे वो कौन थे? T Swaminathan, Sukumar Sen, K V K Sundaram या एस पी सेन वर्मा। तो जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन बी, सुकुमार सेन थे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त। तो होता क्या है, एक होते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, एक होते हैं, और दो होते हैं वो होते हैं चुनाव आयुक्त, इलेक्शन कमिश्नर, और ये होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो अभी के जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो हैं राजीव कुमार, राजीव कुमार। और दो जो इलेक्शन कमिश्नर हैं, एक है अनूप चंद्र पांडे जी और दूसरे हैं अरुण गोयल जी। अरुण गोयल जी तो अभी बहुत ही रिसेंटली बने हैं, 19 नवंबर 2022 को ये बने हैं इलेक्शन कमिश्नर। तो एक होते हैं chief election commissioner Rajiv Kumar जो कि हैं, और दो होते हैं इलेक्शन कमिश्नर जो कि एक तो हैं अनूप चंद्र पांडे और एक है अरुण गोयल। तो इन लोग का जो कार्यकाल होता है वो होता है छः साल का, या छः साल या तो फिर पैंसठ साल के जब ये हो जाएंगे तो रिटायर हो जाएंगे। तो दोनों में जो पहले हो जाए, या तो पहले छः साल हो जाए या पहले पैंसठ साल के ये लोग हो जाएं, तो जो पहले हो जाएगा ये रिटायर हो जाएंगे। दसवां प्रश्न, भारत में सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है तो कौन सा है? पेंच, कॉर्बेट, नागार्जुन या मानस? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन सी, नागार्जुन बाघ अभ्यारण्य भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। इसका जो पूरा नाम है वो है नागार्जुन सागर श्रीशैलम बाघ अभ्यारण्य। तो ये क्या है, 1983 में ये बना था और ये सबसे बड़ा इसलिए है क्योंकि ये पैंतीस सौ अड़सठ स्क्वायर किलोमीटर में ये बाघ अभ्यारण्य फैला हुआ है। तो ये तो हो गया सबसे बड़ा। अगर आपसे पूछा जाए सबसे पुराना ओल्डेस्ट, तो ये है जिम कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट जो कि उत्तराखंड में है, ये सबसे पुराना बाघ अभ्यारण्य है और ये 1973 का ही है। तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर डालिए अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो। ग्यारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था? महमूद ऑफ गजनी, मोहम्मद गौरी, इल्तुतमिश या कुतुबुद्दीन ऐबक? तो जो आक्रमण करने वाला था सोमनाथ मंदिर पे वो था महमूद ऑफ गजनी और ये किया गया था 1025 ईस्वी में किया गया था। तो ये टोटल इंडिया पे 17 बार ये आक्रमण किया था, 1001 से लेकर 1027 ईस्वी के बीच में टोटल 17 बार इंडिया पे आक्रमण किया था और लूटा था। बारहवां, एटीएम स्टैंड्स फॉर, एटीएम का पूर्ण रूप क्या है? तो एटीएम का जो सही पूर्ण रूप है वो option C, automated teller machine. तो इसका जो एटीएम के जो जनक हैं वो हैं जॉन एड्रियन शेफर्ड बैरन। तो ये इसका जो पहला जो इसका मतलब एटीएम लगाया गया था वो लगाया गया था इंग्लैंड में, इंग्लैंड में लगाया गया था उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। अगर आपसे पूछा जाए इंडिया में पहला एटीएम कहाँ लगा था तो वो लगा था मुंबई में, मुंबई में लगा था और ये लगा था 1987 में। और जो बैंक लगाई थी वो थी एचएसबीसी, एचएसबीसी बैंक। एचएसबीसी का फुल फॉर्म क्या है? Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited, Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited इसका फुल फॉर्म है। तेरहवा तेरहवा प्रश्न, इंडिया विंस फ्रीडम ये किनकी आत्मकथा है? तो ये जो आत्मकथा है ये है अबुल कलाम आज़ाद जी की, जो हमारे पहले शिक्षा मंत्री भी थे। अगर कुछ और किताबों के बारे में जानना चाहें जैसे कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो ये लिखे थे जवाहरलाल नेहरू जी। अगर आपसे पूछा जाए इंडियन स्ट्रगल ये बुक किसने लिखी, तो ये लिखे से सुभाष चंद्र बोस जी। अगर आपसे पूछा जाए नील दर्पण ये किसने लिखा था, तो ये लिखा था दीन बंधु मित्र जी ने। तो ये कुछ फेमस बुक्स है, इनके राइटर्स के नाम आप जरूर याद रखिएगा। अविस्मरणीय गीत वंदे मातरम लिखा गया है किसके द्वारा? रविंद्रनाथ टैगोर, सुरेंद्रनाथ बंदोपाध्याय, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय या शरद चंद्र चटर्जी। तो ये लिखा गया था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी के द्वारा लिखा गया था। ये जो अविस्मरणीय गीत है वंदे मातरम, ये इनके द्वारा लिखा गया था। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका पहला प्रकाशन कब हुआ था, तो ये हुआ था अठारह सौ बयासी ईस्वी में एक नॉवेल निकला था, उस नॉवेल का नाम था आनंद मठ। आनंद मठ, इसी में इस वंदे मातरम का पहली बार प्रकाशन हुआ था। अगर आपसे पूछा जाए ये कांग्रेस के किस अधिवेशन में ये पहली बार गाया गया था, तो ये कांग्रेस का जो अठारह सौ छियानवे में एक अधिवेशन हुआ था और ये हुआ था कैलकटा में, कैलकटा में हुआ था अठारह सौ छियानवे में, तो उस टाइम पहली बार गाया गया था वंदे मातरम को। पंद्रहवा, किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो जब ये क्वेश्चन, जब का ये क्वेश्चन है, जब ये एग्जाम हुआ था तो उस उस टाइम था ये क्यूबा, लेकिन अभी जो है वो हो गया है ब्राज़ील और दूसरे नंबर पे है इंडिया। अगर आपसे पूछा जाए इंडिया में सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो ये होता है यूपी में। सोलहवां प्रश्न, ज़ीरोफ्थैल्मिया, ज़ीरोफ्थैल्मिया ये जो रोग है ये किसकी कमी से होता है? Vitamin B one two, vitamin C, vitamin A या विटामिन के? तो ये जो है ये विटामिन ए की कमी से होता है। ये जो रोग है ज़ीरोफ्थैल्मिया, ये विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन ए जिसका जो रासायनिक नाम है वो है रेटिनॉल, रेटिनॉल। अगर विटामिन सी की बात करें तो इसका रासायनिक जो नाम है वो हो जाता है ascorbic acid, ascorbic acid. Vitamin K जो है ये हेल्प करता है, जैसे हमारा रक्त स्राव होता है मतलब खून बहता है तो उसमें थक्का नहीं बने, उसमें ये विटामिन के हेल्प करता है। विटामिन बी वन टू इसमें क्या होता है, इसका जो रासायनिक नाम है वो है साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन। इसमें क्या होता है, कोबाल्ट होता है, इसमें कोबाल्ट होता है और इसकी कमी से जो रोग होता है वो है anaemia. Vitamin B one, B one two की कमी से जो रोग होता है वो होता है एनीमिया, और विटामिन बी वन टू में होता है कोबाल्ट और इसका जो नाम है वो है साइनोकोबालामिन। सत्रहवा, मेक इन इंडिया अभियान की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुई थी 25 सितंबर 2014 को मेक इन इंडिया कैंपेन का स्टार्टिंग हुआ था। अठारह अठारहवां प्रश्न, किस देश का संविधान संसदीय और राष्ट्रपति दोनों प्रकार की सरकार का मिश्रण है? मतलब both parliamentary and presidential form of government. तो यूएसए के बारे में हम लोग जानते हैं कि ये है प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, और ग्रेट ब्रिटेन यहाँ पे है parliamentary form of government, parliamentary form of government. और इन इसी से हम लोगों ने ग्रेट ग्रेट ब्रिटेन से ही हम लोगों ने कॉपी किया है, तो हमारा भी है जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, और ये हो गया प्रेसिडेंशियल यूएसए का। तो दोनों का जो मिश्रण है वो है फ्रांस। यहाँ पे प्रेसिडेंशियल और पार्लियामेंट्रियल मतलब पार्लियामेंट्री दोनों प्रकार के सरकार का मिश्रण है वो है फ्रांस। तो अठारहवां का जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन सी। उन्नीसवां, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद ग्रहण करते हैं, मतलब सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस होते हैं वो पद ग्रहण करते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है option C, till the till they attain the age of 65 years, मतलब जब तक कि वो पैंसठ साल के ना हो जाए। तो इनका जो कार्यकाल होता है या तो छः साल, मतलब अगर ये पैंसठ साल के ना हो उसके पहले इनका कार्यकाल छः साल का हो जाएगा तब तो ठीक है। मान लीजिए कि तीन साल ये रहे जज और ये पैंसठ साल के हो गए तो ये रिटायर हो जाएंगे, तो छः साल या पैंसठ साल जो भी पहले हो जाए। बीसवा, निम्नलिखित में से कौन वजन की एक इकाई नहीं है? पाउंड, किलोग्राम, ग्राम या डाइन। तो पाउंड तो है मतलब वजन की ही इकाई है, किलोग्राम भी है, ग्राम भी है, लेकिन डाइन जो है ये वजन की इकाई नहीं है, ये फोर्स की इकाई है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, ये वजन की इकाई नहीं है। इक्कीसवां, अफीम एक पादप उत्पाद है जो प्राप्त होता है, तो कहाँ से प्राप्त होता है? रूट्स मतलब जड़ जो होता है यहाँ से प्राप्त होता है? बिल्कुल नहीं। स्टेम बार्क, स्टेम होता है तना और बार्क होता है छाल, तो तने की छाल से बिल्कुल नहीं। सूखी पत्तियों से, तो इक्कीसवां का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ड्राइड लेटेक्स, मतलब सूखी पत्तियों से भी ये प्राप्त नहीं होता है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ड्राइड लेटेक्स से ये प्राप्त होता है अफीम। बाईसवां, the colour of cow's milk is slightly yellowish due to the presence of, मतलब गाय का जो दूध है वो हल्का पीला हो जाता है, तो किसके कारण, किसकी उपस्थिति के कारण? राइबोफ्लेविन, केरोटीन, राइबोलूज या ज़ैंथोफिल। तो जो करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, कैरोटीन की उपस्थिति के कारण दूध का जो रंग है वो हल्का येलो हो जाता है, मतलब पीला हो जाए, पीला हो जाता है। राइबोफ्लेविन, इसी को विटामिन बी टू भी कहते हैं, विटामिन बी टू का ये रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन। तेईसवा, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण का कारक है, कारण है, मतलब इससे बहुत कम प्रदूषण होता है? डीजल, केरोसिन, हाइड्रोजन या कोल। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन से बहुत ही कम प्रदूषण होता है, इसीलिए इसे कहते हैं फ्यूचर फ्यूचर फ्यूल मतलब भविष्य का ईंधन है ये हाइड्रोजन। चौबीसवां, एक वर्ष के दौरान भूमि के एक टुकड़े पर एक से अधिक फसल को उगाने को क्या कहा जाता है? मतलब जमीन का टुकड़ा एक ही है लेकिन उस पर फसल एक से अधिक उगा रहे हैं एक साल में, तो इसको क्या कहते हैं? Unicropping, multiple cropping, double cropping या ट्रिपल क्रॉपिंग। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है चौबीसवां का हो जाएगा ऑप्शन बी, मल्टीपल क्रॉपिंग इसको कहते हैं। और इसको एक और नाम से कहते हैं, इसको इंटर क्रॉपिंग भी कहते हैं, इंटर क्रॉपिंग। पच्चीसवा, वह कौन सी एकमात्र स्तनपायी है जो उड़ सकती है? मतलब एक ऐसा मैपल मैमल जो कि फ्लाई कर सकती है, मतलब उड़ सकती है। वेल, ड्रैगन, बैट या लिजर्ड। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन सी, बैट। बैट जिसको हिंदी में कहते हैं चमगादड़, यही एक ऐसा मैमल है जो कि उड़ भी सकती है। छब्बीसवा, येसोमाइट क्या है? एक नदी है, पीक मतलब एक ऊंचाई है, चोटी है, वाटरफॉल या तो या वाटरफॉल है या डैम है। तो छब्बीसवा का जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन सी, एक ये वाटरफॉल है, मतलब ये एक जलप्रपात है। और ये कहाँ है? ये है कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया जो कि यूएसए में है, वहाँ है ये वाटरफॉल है येसोमाइट। सत्ताईसवां प्रश्न, मैरी क्यूरी ने किस श्रेणी में दो अलग-अलग नोबेल पुरस्कार जीते? Physics and chemistry, chemistry and medicine, physics and medicine या केमिस्ट्री एंड पीस। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, फिजिक्स और केमिस्ट्री में दो बार अलग-अलग नोबेल पुरस्कार जीते थे, वो थे मैरी क्यूरी। एक जीते थे 1903, 1903 में और एक जीते थे 1911 मतलब 1911 में। अट्ठाईसवां, निम्नलिखित में से किसे हॉट मनी कहा जाता है? F I I, F D I, A D R या जी डी आर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A, F I I, जिसका फुल फॉर्म होता है foreign institutional institutional investor investor, जिसे हिंदी में कहते हैं विदेशी संस्थागत निवेशक, इसी को ही कहते हैं हॉट मनी। उनतीसवां, मिस यूनिवर्स के खिताब की पहली भारतीय विजेता कौन थी? तो ये थी सुष्मिता सेन। ये पहली भारतीय विजे-, विजेता थी मिस यूनिवर्स की। तो ये जीती थी उन्नीस सौ चौरानवे में। अगर आपसे पूछा जाए दूसरी, तो दूसरी थी लारा दत्ता। लारा दत्ता ये जीती थी सन 2000 में। तो ये तो है मिस यूनिवर्स। अगर आपसे पूछा जाए मिस वर्ल्ड, तो मिस वर्ल्ड जो है वो पहली बार जीती थी, वो थी रीता फारिया, ये जीती थी 1966 में। अगर आपसे पूछा जाए दूसरी बार किसने जीता था, तो वो थी ऐश्वर्या राय, जो जीती थी 1994 में। तो ये दोनों है मिस वर्ल्ड और ये दोनों है मिस यूनिवर्स।
तीसवा प्रश्न, रक्त समूह खोजा गया था, तो रक्त समूह किनके द्वारा खोजा गया था? तो ये खोजा गया था लैंडस्टीनर, जिनका पूरा नाम है कार्ल लैंडस्टीनर, इनके द्वारा ही खोजा गया था रक्त समूह। ये जो विलियम हार्वे हैं इनके द्वारा खोजा गया था रक्त परिसंचरण। और यहाँ पे आप देख रहे हैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, इन्होंने खोज किया था पेनिसिलिन, पेनिसिलिन। इकतीसवां प्रश्न, पाकिस्तान का नाम किसने गढ़ा था? तो पाकिस्तान के जो नाम गढ़ने वाले थे वो थे चौधरी रहमत अली, ये इन्होंने पहली बार पाकिस्तान का नाम गढ़ा था। अगर आपसे पूछा जाए पाकिस्तान का जो जनक है वो कौन है, तो वो है मोहम्मद अली जिन्ना। अगर आपसे पूछा जाए लियाकत अली खान जो कि पहले पाक प्राइम मिनिस्टर थे, तो पहला पाक प्राइम मिनिस्टर पूछा जाए तो वो हो जाएंगे लियाकत अली खान। बत्तीसवां, कौन सा एकमात्र देश है जिसके डाक टिकट पर इसका नाम ही नहीं होता है? तो वो देश है यूके, यूनाइटेड किंगडम, इसके डाक टिकट पर इसका नाम नहीं होता है। तो जो पहला दुनिया में डाक टिकट जारी करने वाला देश था वो भी यूके ही था, और ये जारी किया गया था 1 मई 1840 को। इंडिया में जो पहला डाक टिकट जारी हुआ था वो हुआ था अठारह सौ बावन ईस्वी में। तैंतीसवां, कपड़ों पर लगे जंग के निशान किसके द्वारा हटाए जा सकते हैं? तो ये हटाए जा सकते हैं ऑक्जेलिक एसिड को यूज़ करके, जिसका रासायनिक सूत्र होता है H double O C C double O H, ये इसका रासायनिक सूत्र होता है। चौंतीसवां, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मुख्यमंत्री के कर्तव्य को परिभाषित करता है? तो संविधान का जो आर्टिकल अनुच्छेद 167 है ये परिभाषित करता है मुख्यमंत्री के कर्तव्यों को। अगर आपसे पूछा जाए प्रधानमंत्री के कर्तव्यों को कौन सा आर्टिकल परिभाषित करता है, तो वो है आर्टिकल 78। अब यहाँ पे आर्टिकल 164 दिया हुआ है, तो इसमें क्या होता है, सीएम और अन्य मंत्रियों का जो गठन होता है वो आर्टिकल 164 में लिखा हुआ है। आर्टिकल 165 जो है वो होता है महाधिवक्ता, महाधिवक्ता। तो ये कौन होता है? ये राज्य का सबसे बड़ा विधिक सलाहकार होता है। पैंतीसवां, निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर के अंदर नहीं बनता है? कौन है वो? विटामिन ए, प्रोटीन, एंजाइम या हार्मोन? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, विटामिन ए जो है वो हमारे शरीर के अंदर नहीं बनता है, इसे बाहर से लेना पड़ता है। ये होता क्या है इसमें, इससे क्या होता है, ये इन्फेक्शन को रोकने में मदद करता है, इन्फेक्शन को ये रोकने में मदद करता है। विटामिन ए का आविष्कार जो किया था वो था मैकुलन।
मैकुलन ये विटामिन ए का आविष्कार किया था। छत्तीसवां, भारतीय रेलवे का कौन सा जोन सबसे छोटा जोन है? Delhi metro, Mumbai metro, Kolkata metro या बेंगलोर मेट्रो? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन सी, कोलकाता मेट्रो सबसे छोटा जोन है भारतीय रेलवे का। इसका जो शुरुआत है वो हुआ था 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को इसका शुरुआत हुआ था और ये सत्रहवां जोन में आता है, सत्रहवां जोन में ये आता है। अगर आपसे पूछा जाए दिल्ली मेट्रो का कब स्टार्ट कब हुआ था, तो हुआ था 24 दिसंबर 2002 को। बाद में मुंबई मेट्रो तो बहुत समय के बाद स्टार्ट हुआ था 2014 में। सैंतीसवां प्रश्न, ऋग्वेद में किस जानवर को अघन्या घोषित किया गया था, किया गया है? तो ये है काऊ। सैंतीस का हो जाएगा ऑप्शन बी। विश्व का ये जो प्राचीनतम धार्मिक पुस्तक है वो है ऋग्वेद और इसमें गाय को अघन्या घोषित किया गया है। अड़तीसवां, भारत के निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है? तो ये है रेगुर सॉइल। ये जो है कपास मतलब कॉटन की खेती के लिए सबसे उपयुक्त है। इसको कपासी मिट्टी भी कहा जाता है। कपासी मतलब कपास के लिए चूँकि उपयुक्त है बहुत ज़्यादा, इसीलिए इसको कपासी मिट्टी भी कहते हैं। और भी इसके कई नाम हैं, जैसे कि काली मिट्टी भी इसे ही कहा जाता है। और फिर इससे क्या होता है, इसको स्वतः जोता हुआ मिट्टी भी कहा जाता है। मतलब जहाँ पे ये मिट्टी है वहाँ पे जोतने की ज़रूरत नहीं पड़ती है खेत को, तो इसको स्वतः जोता हुआ मिट्टी भी कहा जाता है। भारत में जो सर्वाधिक मिट्टी पाया जाता है वो है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी जिसे इंग्लिश में कहते हैं एल्यूवियल सॉइल। एल्यूवियल सॉइल, जलोढ़ मिट्टी भारत में सर्वाधिक यही पाई जाती है। उनचालीसवां, ल्यूमेन इकाई है किसकी? ब्राइटनेस की, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की, इल्यूमिनेंस की या ल्यूमिनस फ्लक्स की? तो ये जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन डी, ल्यूमिनस फ्लक्स की इकाई इकाई है ल्यूमेन। चालीसवां, सरोद में कितने तार होते हैं? तो सरोद में टोटल सात तार होते हैं। वीणा में भी सात ही तार होते हैं। वीणा सात तार वीणा में होते हैं। इकतालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक पादप हार्मोन है, प्लांट हार्मोन? तो वो है गिबरलिन। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ इसमें से गिबरलिन ही है जो एक पादप हार्मोन है। कुछ और अगर हम लोग प्लांट हार्मोन देखें जैसे कि एथिलीन, एथिलीन ये भी एक पादप हार्मोन है। और अगर देखें तो ऑक्सिन्स, ये भी पादप हार्मोन है। बयालीसवां, निम्नलिखित में से कौन सबसे तेज मेमोरी है? Hard disk, DVD ROMs, static RAM या कैचे मेमोरी? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी, कैचे मेमोरी जो है वो सबसे तेज मेमोरी है। इसका जो एक्सेस टाइम होता है वो है दो से दस नैनो सेकेंड, नैनो सेकेंड। ये डायरेक्टली कनेक्टेड होता है सीपीयू से। सीपीयू का जो फुल फॉर्म है वो है control processing unit, sorry central processing unit, इसका फुल फॉर्म है सीपीयू का, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तैतालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने अप्रैल 2014 में बांग्लादेश में आयोजित भारत और श्रीलंका के बीच आईसीसी विश्व टी ट्वेंटी के फाइनल में श्रीलंकाई टीम की कप्तानी किए थे? तो 2014 में जो श्रीलंका टीम के कैप्टन थे वो थे लसित मलिंगा। हालांकि ये क्वेश्चन का तो अब कोई वैल्यू है नहीं है, ये पहले का क्वेश्चन है, लेकिन हम लोग 2022 के बारे में जान लेते हैं। तो 2022 में भी आईसीसी मेंस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था। तो इस समय श्रीलंका के जो कैप्टन थे वो थे दासुन सनाका, दासुन सनाका। तो इस बार 2022 में जो ICT, ICC T twenty world cup जीते हैं वो है इंग्लैंड की टीम। इंग्लैंड जीती है और रनर अप रहे हैं पाकिस्तान, पाकिस्तान। चौवालीसवां, निम्नलिखित में से किस ग्रह के पास उपग्रह नहीं है? अर्थ, मार्स, जुपिटर या वीनस? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन डी वीनस, जिसको हिंदी में शुक्र ग्रह कहते हैं। इनका अपना कोई उपग्रह नहीं है। बाकी अगर अर्थ की बात करें तो अर्थ का जो उपग्रह है वो है मून, मतलब चंद्रमा। अगर मार्स की बात करें तो मार्स पे है फोबोस, फोबोस और डीमोस, ये इनके उपग्रह है। बृहस्पति के तो खैर जुपिटर, जिसको हिंदी में बृहस्पति कहते हैं, इसके तो खैर 79 उपग्रह हैं, तो इनकी बात ही क्या करनी। पैंतालीसवां, कील अनुपस्थित होता है किसमें? ऑस्ट्रिच में, डक में, चिकन में या पेकॉक में? तो ये अनुपस्थित होता है डक में। डक जिसको हिंदी में बत्तख कहते हैं, इसमें कील अनुपस्थित होता है। तो पैंतालीसवां का हो जाएगा बी। छियालीसवां प्रश्न, क्वार्ट्जाइट कायांतरित हुआ है, किससे कायांतरित हुआ है? लाइमस्टोन मतलब चूना पत्थर से, प्लूटोनिक रॉक से, सैंडस्टोन से या शेल से? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है छियालीस का वो है ऑप्शन सी, सैंडस्टोन से ये कायांतरित हुआ है, जिसको बलुआई पत्थर भी कहते हैं। सैंतालीसवां, अरिहंत है एक, तो ये क्या है एक? तो ये एक nuclear powered ballistic missile submarine है, मतलब ये एक परमाणु पनडुब्बी है जो कि स्वदेश निर्मित है, मतलब इंडिया में ही इसका निर्माण हुआ है अरिहंत का। अड़तालीसवां, निम्नलिखित में से कौन 2014 में भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के रूप में शामिल हुए थे? तो उसका जो करेक्ट ऑप्शन है इस क्वेश्चन का वो है एस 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 मुंद्रा। हालांकि ये क्वेश्चन बहुत पुराना 2014 का हो गया, लेकिन अभी 2022 के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, एक गवर्नर होते रिजर्व बैंक के जो अभी है शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास अभी गवर्नर है, और चार होते हैं डिप्टी गवर्नर। तो वो कौन-कौन है अभी? एक है महेश कुमार जैन, दूसरे हैं एम राजेश्वर राव, तीसरे जो है वो है माइकल, माइकल पात्रा, माइकल पात्रा। चौथे जो है वो है टी रविशंकर, रविशंकर। ये चारों जो है डिप्टी गवर्नर हैं और जो एक गवर्नर है वो है शक्तिकांत दास। उनचासवां, 2015 का सातवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन रूस के किस शहर में आयोजित हुआ था? तो उस समय हुआ था ये यूफा शहर में रूस के। हालांकि अभी हम लोग बात कर लेते हैं 2022 में भी ब्रिक्स सम्मेलन हुआ था 2022 में, और ये था चौदहवां, तो ये हुआ था चाइना में। अगर हम लोग बात करें अगले साल 2023 में कहाँ आयोजित होने वाला है, जो कि पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन होगा, तो ये होगा साउथ अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में। पचासवां क्वेश्चन, 15 जनवरी 2015 तक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा संशोधित रेपो दर की स्थिति क्या थी? तो ये भी 2015 का क्वेश्चन है, अभी चल रहा है 2022, तो अभी का अभी तो कुछ खास वैल्यू है नहीं इस क्वेश्चन का, लेकिन उस टाइम पे था ये 7.75%। अभी अगर देखें नवंबर 2022 के अनुसार अगर देखें तो ये है 5.90%। अब क्या है, एक है रेपो रेट और एक है रिवर्स रेपो रेट। तो रेपो रेट क्या है, जो आरबीआई जो मतलब इंटरेस्ट लेती है बैंकों से, अगर बैंक आरबीआई से कुछ पैसे लेते हैं तो उस पर जो इंटरेस्ट लेती है वो है रेपो रेट, जो आरबीआई इंटरेस्ट लेती है। और अगर रिवर्स रेपो रेट के बारे में जानना चाहें तो ये वो रेट है जो कमर्शियल बैंक्स आरबीआई से इंटरेस्ट लेती है जब आरबीआई कमर्शियल बैंक से पैसे लेने जाती है तब। तो यही थे वो 50 क्वेश्चन। आशा है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.